हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope guys आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज हम रीडिंग करने जा रहे हैं कि आपके पर्सन आपसे Reconciliation Karna Chahte Hain, इसके ऊपर हम रीडिंग करेंगे डिटेल में, तो आप मेरे साथ लास्ट तक बने रहिए, ठीक है। चलिए देखते हैं कि आपके पर्सन की क्या एनर्जी है, फिर देखेंगे क्या वो आपसे Reconciliation Karna Chahte Hain। तो आप मेरे साथ बने रहें और मैं आपके सामने ही कार्ड निकालूंगी, देखते हैं कि क्या वो Reconciliation Karna Chahte Hain। देखिए फर्स्ट कार्ड ही आया है फ्रेंडलीनेस का। बॉन्ड तो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है गाइस। चलिए देख लेते हैं कि क्या वो आपसे Reconciliation Karna Chahte Hain। मेरे व्यूअर्स से इतने दिन इंतज़ार करवाया है, क्या वो रिकनसाइल करेंगे? जो नो कांटेक्ट में हैं उनके पार्टनर उनसे रिकनसाइल करेंगे या नहीं करेंगे? उनके पार्टनर उनसे Reconciliation करेंगे कि नहीं करेंगे, ये अब हम देखेंगे। I hope guys आपको कार्ड दिख रहे होंगे। तो चलिए देखते हैं कि क्या आपके पर्सन जो नो कांटेक्ट में चले गए थे वो आपसे Reconciliation करना चाहेंगे कि नहीं करना चाहेंगे। तो देखिए सबसे पहले तो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है गाइज कि आ, उनके अंदर अभी ट्रांसफॉर्मेशन आ रहा है, उनकी लाइफ में बहुत बड़ा बदलाव आ रहा है, बहुत बड़े चेंजेस आ रहे हैं। और यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि जहाँ भी वो फंसे हुए हैं, चाहे वो थर्ड पार्टी है चाहे कहीं भी हैं, फैमिली मेम्बर्स हो सकते, कोई भी हो सकते, वहाँ पर उनकी साइकिल कंप्लीट हो गई है। अगर वो अभी उस साइकिल से नहीं निकले तो गोल गोल उसी में घूमते रहेंगे। इसलिए टैरो उनको गाइडेंस देता है कि आपको इस साइकिल को छोड़ करके आपके अपने दूसरी साइकिल को शुरू करना चाहिए, एक न्यू बिगनिंग आपको करनी चाहिए। तो यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि अगर आपके पार्टनर इस ट्रांसफॉर्मेशन को अगर एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो गाइस गोल गोल उसी में घूमते रहेंगे, ठीक है। यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि जिससे भी डील कर रहे हैं वो जहाँ भी फंसे हुए हैं, आपको छोड़ करके वो गए थे, तो वहाँ से अगर वो मूव नहीं करेंगे तो ये साइकिल में गोल गोल घूमते रहेंगे और फिर से एक नई साइकिल वहीं पर शुरू हो जाएगी। इसलिए उनको यही सजेस्ट किया जाता है कि आप उस साइकिल को छोड़ करके अपने पार्टनर से एक न्यू बिगनिंग शुरू करिए। वहाँ पर वो बहुत ज़्यादा फंसा फंसा सा फील करे। जैसे ही उनकी साइकिल कंप्लीट हुई है तो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि उनको ऐसा दम घुटने वाली सिचुएशन लगने लग गई है वहाँ पर। पहले तो काफ़ी इंजॉय किया होगा, है ना, खूब मौज मस्ती की होगी, थर्ड पार्टी कोई भी हो सकती है, अच्छा खिलाती पिलाती है स्टार्टिंग में तो अट्रैक्ट करती है, तो भाई मैं आपको ये स्टेबिलिटी दूंगा, वो दूंगा, ये ये दूंगी, वो दूंगी, इस तरह से काफ़ी अट्रैक्ट करती है सामने वाले बंदे को। लेकिन अभी वहाँ पर उनका दम घुटने लग गया है और नाइन के बाद टेन और टेन जो है एक नई साइकिल शुरू होती है। तो यहाँ पर दो दो कार्ड ऐसे बता रहे हैं और कि उनकी साइकिल वहाँ पर कंप्लीट हो गई है, अब वहाँ से वो निकलना चाहते हैं, उनका दम घुटने लग गया उस सिचुएशन में और बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन उनकी लाइफ में आ रहा है। तो जो वो ट्रांसफॉर्मेशन आ रहा है उसको एक्सेप्ट कर लेंगे तो उनकी लाइफ बेटर हो सकती है। लेकिन देखिए अब वहाँ पर दम क्यों घुट रहा है, यहाँ पर पास्ट को ही वो रोए जा रहे हैं, उसको पकड़े बैठे हैं, पता नहीं क्या होगा, मैंने इतना बुरा कर दिया अपने पार्टनर के साथ में, तो वो मुझे एक्सेप्ट करेंगे कि नहीं करेंगे, वो मुझे अपनी लाइफ में जो है आने देंगे कि नहीं आने देंगे, पता नहीं मेरे साथ उनकी लाइफ आगे चलेगी कि नहीं, पता नहीं वो मेरे साथ चलना चाहेंगे कि नहीं चाहेंगे, मैं उनको जो है कमिटमेंट दूंगा या लव का प्रपोजल दूंगा या उनको जो है लव ऑफर दूंगा, तो पता नहीं वो एक्सेप्ट करेंगे कि नहीं करेंगे। पास्ट को पकड़ कर बैठे हैं क्योंकि आपके साथ में, मेरे व्यूअर्स के साथ में उन्होंने बहुत बुरा किया है, इसलिए वो काफ़ी घबराए हुए हैं, काफ़ी टेंशन में हैं, बहुत ज़्यादा उनको शर्म भी आ रही है कि मैंने इतना कुछ बुरा किया अपने पार्टनर के साथ में और अब मैं किस मुंह से जाऊं उनकी तरफ। मुझे यहाँ पर कार्ड जो बोल रहे गाइज मैं वही बोल रही हूँ, कभी आप सोचो कि अपने मन से बोल रही हूँ। और मुझे यहाँ पर ये भी दिखाई दे रहा है कि आपके और उनके साथ में जो है कनेक्शन बहुत ही स्ट्रांग है, बॉन्ड बहुत स्ट्रॉन्ग है। आप देख सकते हैं जड़ भी कैसे मिली हुई है, ऊपर भी मिला हुआ है, तना अलग हो गया था क्योंकि यहाँ पे कर्मास करने थे। आप पास्ट लाइफ से आ रहे हैं साथ में, ठीक है। अब आपके कर्मास कई जन्मों से जुड़ गए हैं, तो वो कर्मास क्लीन करने के लिए आप लोग बिछड़ गए। ये देखिए अपने अपने रास्ते पर निकल पड़े, फिर उसको चाहे नो कॉन्टैक्ट कह लीजिए, चाहे कुछ भी कह लीजिए, ठीक है, चाहे वो थर्ड पार्टी को नाम दे दो, चाहे उसको कुछ भी नाम दे दो, लेकिन आपको अपने कर्मा करने थे, उनको अपने कर्मा करने थे। जैसे ही ये साइकिल कंप्लीट हो जाएगी तो फिर मिल गई यहाँ पर। तो जैसे मिल कर के आप पिछले जन्म से आए थे और वो अपने अपने कर्माज का बोझा लेकर आए थे, वो कर्माज यहाँ पर क्लींज करके और फिर से एक होना है, ठीक है। तो रिकंसिलेशन के साइन तो यहाँ पर आपको दिख ही गए होंगे। तो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि पूरी इंटेंसिटी के साथ वो आगे बढ़ना चाहते हैं, लेकिन लोगों का गाइडेंस ले रहे हैं कि मुझे क्या करना चाहिए। देखिए साइकिल कंप्लीट हो गई है, उसी के जस्ट ऊपर आए गाइडेंस कि वो लोगों से गाइडेंस ले रहे हैं कि मैं यहाँ पर इतने सालों से फंसा हुआ हूँ मेरे पार्टनर को छोड़ करके, तो मुझे क्या करना चाहिए, आप लोग मुझे गाइड करिए प्लीज़, ठीक है। यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि वो गाइडेंस ले रहे हैं और कहीं ना कहीं अब सब कुछ उनको रियलाइज़ हो गया है कि हम दोनों पार्टनर जो है पास्ट लाइफ कनेक्शन से हैं, हम दोनों का स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, कनेक्शन बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, चाहकर भी हम मूव ऑन नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो मूव ऑन करके भी गए होंगे ना तो दिल तो आप ही के पास में है। वो आपको देखते होंगे, स्पाई करते होंगे, स्टॉक करते होंगे, सोशल मीडिया पर स्टॉक करते होंगे, कहीं आते जाते होंगे वहाँ पे स्टॉक करते होंगे, क्योंकि जिस पर्सन का जिसके साथ में सोल का कॉन्टैक्ट होता है उसको गाइज वो छोड़ नहीं सकता है, चाहे लाख जतन कर लीजिए। कई बार हम लोग क्या कहते हैं, उस फलाने का जो है हार्ट ब्रेक हो गया, लेकिन ये अभी तक उस दुख से बाहर नहीं निकला क्योंकि उसको छोड़ नहीं पा रहा है, उसके माइंड में वही घूमता रहता है। तो यहाँ पर आपके पर्सन की सिचुएशन सेम सिचुएशन है कि आपके पर्सन जो है आपको भूल नहीं पाए हैं।
उनको सब कुछ रियलाइज़ है कि हमारा कितना स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है। अभी जो भी उन्होंने आपके साथ बुरा किया है, जो भी पास्ट में आप उनका एक्सपीरियंस रहा है, उसको ही सीख करके, उसको ही देख करके और लोगों की लाइफ को देख करके वो अपनी लाइफ में सुधार करना चाहते हैं। मुझे इस प्रकार की एनर्जी दिखाई दे रही है कि अवेयरनेस आने लगी, अभी उन्हें जागरूकता आने लगी। ऐसे इससे पहले तो उनको ऐसा लगता था जैसे पता नहीं सर भारी भारी हो रहा है और जो जैसा कोई कहता था उसी तरफ वो आगे बढ़ जाते थे, लेकिन अभी उनको अवेयरनेस आने लगी है। तो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि इसकी वजह से वो बहुत ही फास्ट आपकी तरफ आना चाहते हैं, हवा के झोंके की तरह पूरी इंटेंसिटी के साथ में वो आपकी तरफ आना चाहते हैं, लेकिन उनको समझ नहीं आ रहा है कि स्टेप आगे कैसे लेना है। इसीलिए जो है टैरो उनको गाइडेंस देता है कि आप दूसरों की सलाह लीजिए, गाइडेंस लीजिए, और हो सकता है कि वो किसी से पूछ भी रहे होंगे कि मुझे आगे नेक्स्ट स्टेप क्या कैसे लेना है, कैसे मैं इस सिचुएशन से बाहर निकल सकता हूँ। तो देखिए गाइस, अभी हम देख लेते हैं कि नेक्स्ट स्टेप उनका क्या होगा, और वो रिकनसाइल तो करना चाहते हैं क्योंकि यहाँ पर कार्ड बता रहे हैं, ठीक है। फिर भी हम देख लेते हैं और क्या एनर्जी आपके पर्सन की है। इस पेन से बाहर निकलना चाहते हैं, आपको भी बाहर निकालना चाहते हैं जो उन्होंने दुख दिए थे। काफ़ी सोच विचार कर लिया उन्होंने। मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि हो सकता है उनको कोई हेल्थ इशू भी हो, उससे वो धीरे धीरे बाहर निकल रहे हैं। देखिए यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि वो सॉलिड एक्शन लेना चाहते हैं। यहाँ पर उनकी एनर्जी अभी फिलहाल जो है बैलेंस है। म्यूजिक सुन रहे हैं आपकी याद में, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। मंदिर मस्जिद गुरुद्वारे जा रहे हैं, जो गॉड से प्रे कर रहे हैं। हर दर पर वो सोचते हैं कि मुझे भगवान आशीर्वाद दे दे कि मेरा जो है रिलेशनशिप बेटर हो जाए। हर एक हर एक होली प्लेस पर जा रहे हैं कि मुझे किसी तरह से रास्ता दिखा दीजिए भगवान। यहाँ पर वो काफ़ी प्रॉस्परस तो हैं, अबंडेंस है उनके पास में, लेकिन उनको समझ नहीं आ रहा है कि मुझे कैसे स्टेप लेना है आगे, ठीक है। काफ़ी स्टेबल है वो पर्सन, उनके पास काफ़ी पैसे हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। जनरल रीडिंग है गाइस, जितना रेजोनेट उतना ले लीजिए। थोड़ा सा जो है ईगोइस्टिक भी हैं, छुपे रुस्तम हैं, आप अपने फीलिंग्स को एक्सप्रेस भी नहीं करती हैं जल्दी से, मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है, क्योंकि आपके लिए वो ढेर सारा प्यार लिए बैठे हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और बॉटम ऑफ द डेक है द वर्ल्ड, वो आपको अपना संसार देखते हैं और पाने की चाहत रखते हैं गाइस। वो आपको पाना चाहते हैं, हर हाल में पाना चाहते हैं, अब खोना नहीं चाहते हैं। जो दिन उन्होंने देखे हैं पीछे, उसमें वो काफ़ी अकेले हो गए थे, ठीक है, और अभी हर हाल में वो आपको पाना चाहते हैं, बिल्कुल भी खोना नहीं चाहते हैं। तो आपके पर्सन आपसे रिकनसाइल करना चाहते, कार्ड बता रहे हैं। आपके पर्सन आपको पाना चाहते हैं, आपके पर्सन आपसे ही अपना संसार देखते हैं। वहाँ पर उनकी साइकिल कंप्लीट हो गई, दो दो कार्ड आ रहे हैं साइकिल के, ठीक है। बहुत ज़्यादा पेन में थे, वहाँ से पेन से निकल रहे हैं। उनको कोई हेल्थ इशू हो सकता है तो वो उससे भी बाहर निकल रहे हैं। उनके दिल में आपके लिए ढेर सारा प्यार है, जो अभी तक उन्होंने एक्सप्रेस नहीं किया था कि अपने फीलिंग्स को आपको बताया नहीं कि आपके लिए मैं क्या फीलिंग्स रखता हूँ। मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है गाइस कि शायद अभी वो आपके पास में आएंगे तब बताएंगे कि मैं आपके लिए क्या फील करता हूँ, जो मैंने कभी आपको बताया नहीं, मैंने आपके साथ बहुत बुरा किया है। उनको रिग्रेट भी है गाइस यहाँ पे।
लेकिन वो अभी आपकी तरफ आना चाहते हैं। पास्ट को बार बार रिवाइज कर रहे हैं अपने माइंड में कि मैंने क्या कर दिया ये सब कुछ। यहाँ पर पास्ट का कार्ड आया है, ठीक है। बार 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 उनके माइंड में पास्ट घूम रहा है और साइकिल वहाँ पर कंप्लीट हो गई है, वहाँ पर उनका दम घुटने लग गए हैं। पास्ट को सोच सोच करके भी उनका माइंड फटने लग गया, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसलिए वो एक न्यू बिगनिंग आपके साथ में करना चाहते हैं। यूनिवर्स की तरफ से गाइडेंस देख लेती हैं आपके लिए क्या निकल कर आता है। अगर ये सिचुएशन ऐसी ही रही, ना आपने स्टेप लिया ना उन्होंने स्टेप लिया, तो ये सिचुएशन ऐसी ही बनी रहेगी। Your dreams need a practical plan. आप सपने ले रहे हैं, आपके पार्टनर सपने ले रहे हैं कि मेरी एक हैप्पी फैमिली होगी, तो आप उसको मूर्त रूप दीजिए ना, तभी तो वो सही काम करेगा, ठीक है। हम सोचते बैठेंगे सोचते बैठेंगे, तब तक उस पर वर्क नहीं करेंगे, तब तक काम कैसे होगा। आप दुनिया को दिखा दीजिए कि आप क्या हैं, ठीक है। अभी सही टाइम आगे है, आपके लिए गाइडेंस यही है। देखिए अभी तक आपने जो सहा है उसका आपको रिवार्ड मिलने जा रहा है। आपका जो हार्डवर्क है इस रिलेशनशिप को आगे ले जाने के लिए जो आपने एफर्ट्स लगाए हैं उसका आपको रिवार्ड मिलने जा रहा है। लेकिन आपको अपने पार्टनर की तरफ जो है स्टेप लेना होगा और आपके पार्टनर को भी आपकी तरफ स्टेप लेना होगा। दोनों ही मिलकर आगे बढ़ेंगे, दो कदम आप चलेंगे, दो कदम वो चलेंगे, तो आपका रिलेशनशिप जरूर बेटर होगा, ठीक है। मैं आपके पर्सन की जोडिक साइन बताना चाहूँ तो यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि गाइज पाइसेस, कैंसर, Scorpio है, एरीज, लियो, सजिटेरियस है, टोरस और कैप्रिकॉर्न है, और ये स्ट्रॉन्ग साइन मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो आपके पर्सन के ये सन मून वीनस साइन भी हो सकते हैं, ठीक है। सभी के लिए है क्योंकि कलेक्टिव रीडिंग होती है, सभी के लिए होती है, ऑल साइन के लिए होती है, बारह राशियों के लिए होती है, तो कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अभी हम आपके पर्सन के इनिशियल्स और डेट ऑफ बर्थ देख लेते हैं। तो यहाँ पर मुझे आई मिला है, B D Q V S M E R U A O J P L W या एम लगा लीजिए। डेट ऑफ बर्थ देख लेते हैं, twenty two nineteen thirteen thirty one two seven five sixteen twenty nine four six twenty four one eighteen twenty one twenty three eleven fourteen. ये आपके आपके पार्टनर के डेट ऑफ बर्थ और इनिशियल हो सकती है। भी आपके पार्टनर की तरफ से लव मैसेज देख लेती हूँ कि वो आपसे रिकनसाइल तो करना चाहते हैं, लेकिन और क्या मैसेज देना चाहते हैं आपको।
देखिए मैं तुम्हें किस करना चाहता हूँ। देखिए मूडी, उनका मूड स्विंग होता होगा या आपका मूड स्विंग होता होगा। जुलाई में हो सकता है कि आपके पर्सन जो है जुलाई में रिकनसाइल करें, किसी के लिए अगस्त भी हो सकता है यहाँ पे। I am jealous of everyone around you, आपके साथ में जो है जो भी देखती हैं उनसे उनको जेलसी फील होती है। I am obsessing over you guys. Next है being around you warms my heart, आप उनके आसपास होते तो उनको बहुत ज़्यादा गर्माहट सी फील होती है, आप फील होती है उनको। वो दिल ही क्या जो तेरे मिलने की दुआ ना करें, मैं तुझको भुलाकर जिंदा रहूं खुदा ना करें। आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। तुम्हारे बाद बादलों की घटाएं हैं। I am too shy to confess, थोड़ा सा उनको शर्म भी आ रही है अपने प्यार का इजहार करने में। I care a lot about you, वो आपकी बहुत ज़्यादा केयर करना चाहते हैं, ठीक है। तो ये थे आपकी पर्सन की तरफ से मैसेज। आई होप गाइस ये रीडिंग आपको रेजोनेट हुई हो। रेजोनेट तो please do like, share and subscribe my channel. Thanks for watching, till next video, take care, bye bye.